मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है, वह औरों को नहीं अपनों को सुधार रहा है, किस सर्वनाम का उदाहरण है? इसका करेक्ट आंसर होगा निजवाचक। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। मतलब कहने का अर्थ है वह औरों को नहीं अपने को सुधार रहा है, मतलब वो स्वयं को सुना सुधार रहा है। मतलब निज, निजी, निज मतलब अपना होता है, निज का अर्थ होता है अपना। इसलिए ये जो सेंटेंस जो लिखा गया है वह औरों को नहीं अपने को सुधार रहा है, यह निजवाचक का उदाहरण है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दूसरा देख रहे हैं, सुनीता रो रही है, किस काल का उदाहरण है? तो यह वर्तमान काल का उदाहरण है, क्योंकि लास्ट में ह आया है। लास्ट में अगर ह लग जाएगा तो वर्तमान काल का उदाहरण हो जाता है, ठीक ना। जैसे राम गा रहा है, सीता सो रही है, ठीक ना, मतलब लास्ट में ह आ जाएगा तो वर्तमान काल का हो जाता है। और लास्ट में गा गे गा गे गी आ जाएगा, जैसे वह पढ़ेगा, वह रहेगा, वह सुतेगा, तो वह क्या हो जाएगा, भविष्यत काल। जिसमें गा गे गी आ जाएगा वो भविष्यत काल हो जाएगा, ठीक ना। जिसमें थ आ जाएगा लास्ट में थ, तो भूतकाल हो जाएगा, ठीक ना। तो मतलब सुनीता रो रही है तो इसमें ह आया है, इसलिए वर्तमान काल हुआ है। इसका करेक्ट आंसर ए होगा, इस बात को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री देख रहे हैं, कुछ लोग कौन विशेषण है? तो कुछ लोग जो होता है, कुछ लोगों की संख्या को बता रहा है, ठीक ना, लोगों की संख्या को बता रहा है। कुछ लोग मतलब पाँच दस पंद्रह कुछ भी हो सकता है, मतलब संख्यावाचक विशेषण है ये। कुछ लोग कौन विशेषण है? तो संख्यावाचक विशेषण है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चार चलते हैं, अनुकूल शब्द में उपसर्ग क्या है? अनुकूल शब्द में उपसर्ग क्या है, ठीक ना। तो उस उपसर्ग जो होता है, उपसर्ग वह आगे लगता है, तो आगे क्या लगा हुआ है? अनु। आगे आपको क्या लगा हुआ है? अनु। तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा अनु। उपसर्ग आगे लगता है तो आगे लगा हुआ है अनु, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा अनु। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच देख रहे हैं कि झाड़ू शब्द में प्रत्यय क्या है? झाड़ू शब्द में प्रत्यय क्या है? प्रत्यय जो होता है पीछे लगता है, तो झाड़ू उ आ रहा है, झाड़ू में उ आ रहा है, इसलिए यह उ प्रत्यय होगा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छः कह रहा है कि पारिवारिक शब्द का विशेषण रूप क्या है? तो पारिवारिक शब्द का जो विशेषण रूप है वह पारिवारिक होगा। ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा। पारिवारिक शब्द का विशेषण रूप क्या होता है? तो पारिवारिक होता है। क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है, सज्जन शब्द कौन सा समास है? सज्जन जो है, सज्जन वो कौन सा समास है? तो सज्जन आपको कर्मधारय समास है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन बी।
क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है, क्वेश्चन नंबर आठ कि परिश्रम न करने वाला छात्र अच्छे अंक नहीं पाते हैं। रेखांकित रेखांकित शब्द क्या है? जो रेखांकित जो शब्द है वो क्या है? उपवाक्य है कि अव्यय है कि पदबंध पदबंध है कि मासिक पद है? ठीक ना? तो ये जो है आपका पदबंध है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा पदबंध। परिश्रम करने, परिश्रम न करने वाला छात्र अच्छे अंक नहीं ला पाते हैं। ये जो रेखांकित शब्द है, जो यहाँ पर रेखांकित किया गया है, या जो शब्द है वो पदबंध है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देख रहे हैं, लोकप्रिय व्यक्ति का सम, लोकप्रिय व्यक्ति का सम्मान सभी करते हैं, किस वाक्य का उदाहरण है? ये जो है सरल वाक्य का उदाहरण है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा सरल वाक्य। इस बात को आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर दस देख रहे हैं हम। क्वेश्चन नंबर दस आपसे कर रहा है, निम्न में शुद्ध वाक्य कौन है? तो निम्न में शुद्ध वाक्य जो है ऑप्शन बी है, वकीलों ने कागजात का परीक्षण किया। शुद्ध वाक्य क्या है? ऑप्शन बी। इस बात को याद करिएगा, वकीलों ने कागजात का निरीक्षण किया, यह शुद्ध वाक्य है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह को, क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपसे कह रहा है कि शेखर एक जीवनी उपन्यास जो है किसकी रचना है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह जो कह रहा है कि शेखर एक जीवनी जो उपन्यास है वो किसके द्वारा लिखा गया है? तो शेखर जो जीवनी, ये जो शेखर एक जीवनी जो है उपन्यास, वो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय द्वारा लिखा गया है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। क्वेश्चन नंबर बारह कह रहा है, एक वृक्ष की हत्या शीर्षक कविता कुंवर नारायण के किस संकलन से ली गई है? एक वृक्ष की जो हत्या है कविता कुंवर नारायण के किस संकलन से ली गई है? इसका करेक्ट आंसर होगा इन दिनों से। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह देख रहे हैं, कवि वीरेंद्र डंगवाल के अनुसार जीवन में महत्वपूर्ण क्या है? कवि वीरेंद्र डंगवाल के अनुसार जीवन में महत्वपूर्ण क्या है? तो संघर्ष। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। कवि वीरेंद्र डंगवाल जी कहते थे कि जीवन में हमेशा संघर्ष ही संघर्षरत रहना चाहिए, हमेशा संघर्ष संघर्ष करते रहना चाहिए, ठीक ना। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। चौदह नंबर क्वेश्चन कर रहा है, चौदह नंबर, चौदह नंबर क्वेश्चन का कि बीजाक्षर शीर्षक काव्य संकलन किसकी रचना है? बीजाक्षर जो कविता है बीजाक्षर, वह किसके द्वारा लिखा गया है? तो अनामिका द्वारा लिखा गया है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा अनामिका। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है कि कवि जीवनानंद दास का जन्म कब हुआ था? कवि जीवनानंद दास का जो जन्म हुआ था वो कब हुआ था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। कवि जीवनानंद दास का जन्म कब हुआ था? तो अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। इस बात को आपको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है कि जीवनानंद दास की किस शीर्षक कविता को रविंद्रोत्तर युग की श्रेष्ठतम प्रेम कविता की संज्ञा दी गई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा वनलता सेन। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर से क्वेश्चन को एक बार रिपीट कर देते हैं। जीवनानंद दास की किस कविता को रविंद्र रविंद्रोत्तर युग की श्रेष्ठतम प्रेम कविता की संज्ञा दी गई है? तो इसका वनलता सेन होगा। इस बात को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह का रहा है कि रेनर रेनर मारिया रिल्के का जन्म कहाँ हुआ था? तो रेनर मारिया रिल्के का जो जन्म हुआ था वो ऑस्ट्रिया में हुआ था, ऑस्ट्रिया में। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अठारह का रहा है, मेरे बिना तुम प्रभु शीर्षक कविता किस भाव की है? मेरे बिना तुम प्रभु शीर्षक कविता जो है किस भाव के है? तो भक्ति भाव के है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हम उन्नीस को देख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपसे कह रहा है कि प्रेम घन जी किस युग के महत्वपूर्ण कवि थे? प्रेम घन जी किस युग के महत्वपूर्ण कवि थे? तो भारतेंदु युग के। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। भारतेंदु युग के प्रेम घन जो थे महत्वपूर्ण कवि थे। क्वेश्चन नंबर बीस कह रहा है कि कवि दिनकर किसके लिए सिंहासन खाली करने की बात करती है? कवि दिनकर जी किसके लिए सिंहासन खाली करने के सिंहासन खाली करने के लिए बात कर, कहते हैं? तो जनता के लिए, ठीक ना। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा कि कवि दिनकर जी जनता के लिए सिंहासन खाली करने के लिए कहते थे। इक्कीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि ननकाना साहब अब कहाँ है? ननकाना साहब एक जगह के नाम है, वो अब कहाँ है? तो ननकाना साहब पहले पाकिस्तान में था, लेकिन अब यह सॉरी पहले यह था पंजाब में, बट अब पाकिस्तान में पड़ता है। ननकाना साहब का, ननकाना साहब जो स्थान के नाम है वह अब पाकिस्तान में पड़ता है। पहले यह पंजाब में पड़ता था, इस बात को याद रखिएगा, लेकिन अब ये पाकिस्तान में पड़ता है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा डी। क्वेश्चन नंबर बाईस कर रहे हैं, कवि रसखान किसके परम भक्त थे? कवि रसखान जो थे, कवि रसखान वो किसके बड़ा भक्त थे? सबसे बड़ा भक्त किसके थे? तो कृष्णा, कृष्णा जी को, ठीक ना। कृष्ण भगवान का सबसे बड़ा भक्त रसखान थे, इस बात को याद रखिएगा, कृष्ण जी के। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस आपसे कर रहा है, क्वेश्चन नंबर तेईस आपसे, कवि रसखान किस छंद में सिद्धहस्त थे? कवि रसखान किस छंद में, किस छंद में निपुण थे? तो सवैया, सवैया में निपुण थे। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। कवि रसखान किस छंद में सिद्धहस्त थे? तो सवैया में। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस कर रहा है आपसे कि प्रेम आईनी श्री राधिका शीर्षक छंद किन ग्रंथ से संकलित है? प्रेम आईनी जो श्री राधिका है वो किस छंद से ग्रंथ से संकलित है? इसका करेक्ट आंसर होगा सुजान रसखान से। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। प्रेम आईनी श्री राधिका शीर्षक छंद किस ग्रंथ से संकलित है? तो सुजान रसखान से। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा, सुजान रसखान से। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस कर रहा है कि प्रयाग रामागमन, प्रयाग रामागमन जो शीर्षक नाटक है वो किसकी रचना है? प्रयाग गमन एक नाटक है जो किसके द्वारा लिखा गया है? तो बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन द्वारा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन डी। इस बात को आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस कर रहा है आपसे कि हिंदुस्तानी नाम सुनी अब ये सकुची ला जाता है, भारतीय सब वस्तु ही सो ये हाय घिनात है। यह पंक्ति जो है किस कविता से है? तो यह जो पंक्ति है स्वदेशी कविता से लिया गया है, ठीक है। यह जो लाइन है वो स्वदेशी कविता से लिया गया है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। इस बात को आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस कर रहा है कि सुमित्रा नंद पंत का जन्म कब हुआ था? तो सुमित्रा नंद पंत का जो जन्म हुआ था वह उन्नीस सौ ईस्वी में हुआ था। सुमित्रा नंद पंत का जो जन्म हुआ था वह उन्नीस सौ ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। कवि दिनकर के अनुसार कौन सोने का ताज पहनकर इठला रही है? कवि दिनकर के अनुसार कौन सोने का ताज पहनकर इठला रही है? इसका करेक्ट आंसर होगा देश की जनता, ठीक ना।
देश की जनता। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अट्ठाईस का है, इसका आंसर क्या होगा? ए, देश की जनता। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस कह रहा है कि दिनकर के काव्य का मूल स्वर क्या है? दिनकर के काव्य का मूल स्वर क्या है? तो ओज एवं राष्ट्रीय चेतना। दिनकर जी थे, दिनकर जी, दिनकर जी जो है वो राष्ट्रवादी भावना को काजी करते हैं, बढ़ाते हैं, आगे ले जाते हैं। ठीक ना, इस बात को याद रखिएगा। दिनकर जी के जितना भी कविता हो वह राष्ट्रवादी चेतना के लिए है, इस बात को याद रखिएगा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तीस की ओर चलते हैं हम। क्वेश्चन नंबर तीस आपसे कह रहा है, हिंदी के आदि कवि कौन है? क्वेश्चन नंबर तीस कह रहा है कि हिंदी के आदि कवि कौन है? तो हिंदी के आदि कवि सरहपाद को कहा जाता है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, सरहपाद। क्वेश्चन नंबर इकतीस कह रहा है कि सामाजिक विकास क्रम में सामंती सभ्यता की अपेक्षा किस सभ्यता को अधिक प्रगतिशील कहा जा सकता है? ठीक ना, मतलब किस सभ्यता को अधिक अधिक प्रगतिशील कहा जा सकता है? तो पूंजीवादी सभ्यता को अधिक प्रगतिशील कहा जा सकता है। ठीक है, अधिक अधिक प्रगतिशील किसे कहा जा सकता है? तो जो जिसके पास पूंजी पूंजीपति रहेगा उसको, उसी को हम कैसे कहेंगे? वो अधिक प्रगतिशील कहेंगे। मतलब प्रगतिशील का मतलब होता है बढ़ाना, बढ़ना, ठीक ना, जिसके पास पूंजी ज़्यादा है। तो क्वेश्चन को फिर से रिपीट कर देते हैं कि सामाजिक विकास क्रम में सामंती सभ्यता को अपेक्षा किस सभ्यता को अधिक प्रगतिशील कहा जा सकता है? तो पूंजीवादी सभ्यता को अधिक प्रगतिशील कहा जा सकता है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस कह रहा है कि मनुष्य और परिस्थिति का संबंध क्या है? सापेक्ष है। मनुष्य और मनुष्य और परिस्थिति का जो संबंध है वो सात्वत है, बात सत्य है, ठीक ना, सापेक्ष इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए बत्तीस का। क्वेश्चन नंबर तैंतीस आपसे कह रहा है, क्वेश्चन नंबर तैंतीस आपसे कह रहा है कि जारशाही रूस के सोवियत समाज में पढ़े जाने वाले लोकप्रिय साहित्यकार कौन है? जारशाही रूस के सोवियत समाज में पढ़े जाने वाले लोकप्रिय साहित्यकार कौन है? इसका करेक्ट आंसर होगा टोलस्टॉय, टोलस्टॉय, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस कह रहा है कि पंडित बिरजू महाराज का संबंध नृत्य की किस शैली से है? तो कथक से है। कथक नृत्य से बिरजू महाराज का संबंध है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस कह रहा है आपसे। क्वेश्चन नंबर पैंतीस को हम ध्यान से देखेंगे। जब दिल्ली में हिंदू मुस्लिम दंगे होने लगे तो डर के मारे बिरजू महाराज और उनकी अम्मा कहाँ चले गए? तो लखनऊ में चल गए थे। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर से क्वेश्चन को रिपीट करते हैं। जब दिल्ली में हिंदू मुस्लिम जब दंगा हो रहा था, जब दिल्ली में दंगा हो गया था हिंदू मुस्लिम को लेकर के, तो बिरजू महाराज डर के मारे महाराज बिरजू महाराज डर के मारे अपनी अम्मा के साथ कहाँ चले गए थे? तो लखनऊ में चले गए थे। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। छत्तीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है, जब बिरजू महाराज के बाबूजी की मृत्यु हुई तब बिरजू महाराज कितने साल के थे? मतलब बिरजू महाराज के जब पिताजी का मृत्यु हो गया तो उस समय बिरजू महाराज साढ़े नौ साल के थे। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। इस बात को आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस कर रहा है, अबिनियो क्या है? तो अबिनियो एक ईसाई मठ है। अबिनियो क्या है? ईसाई मठ है। इस बात को याद रखिएगा, जो फ्रांस में पड़ता है। अबिनियो कहाँ पड़ता है? फ्रांस में। इस बात को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस कह रहा है, क्वेश्चन नंबर अड़तीस, मछली शीर्षक कहानी किस कहानी संकलन से ली गई है? मछली कहानी जो है विनोद कुमार दो शुक्ल द्वारा लिखा गया है। मछली कहानी किसके द्वारा लिखा गया है? विनोद कुमार शुक्ल द्वारा। तो ये जो कहानी है किससे लिया गया था? तो महाविद्यालय से लिया गया था। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। शीर्षक कहानी मछली शीर्षक कहानी किस कहानी संकलन से ली गई ली गई है? तो महाविद्यालय से। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर उनचालीस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर उनचालीस कर रहा है आपसे कि संतु भीगने से बचने के लिए कहाँ खड़ा हो गया? संतु भीगने से बचने के लिए मकान के नीचे खड़ा हो गया था। इस बात को याद रखिएगा ऑप्शन सी। बिस्मिल्लाह खां और शहनाई के साथ किस मुस्लिम पर्व का नाम जुड़ा हुआ है? बिस्मिल्लाह खां और शहनाई के साथ जो पर्व जुड़ा हुआ है वह मुहर्रम है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। इकतालीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है, क्वेश्चन नंबर इकतालीस, क्वेश्चन नंबर इकतालीस करें कि कवि सुमित्रानंद पंत के अनुसार भारत माता की कितनी संतानें दरिद्र दरिद्रता और अभाव से ग्रसित है। सुमित्रानंद पंत के अनुसार भारत माँ के कितना संतानें जो है, जो बहुत गरीब है, दरिद्र है, ठीक ना, और तन पर कपड़ा भी नहीं है, उसको सोना भूखे सोने भी पड़ता है, तो कितना है वो तीस करोड़। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर आंसर होगा, ऑप्शन ए। सुमित्रानंद पंत के अनुसार भारत माता के कितने संतानें दरिद्र है, तो तीस करोड़। चलते हैं बयालीस नंबर क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर बयालीस आपसे कह रहा है, क्वेश्चन नंबर बयालीस, अयोध्या का राजा दशरथ के चार पुत्र थे, कौन पदबंध है? अयोध्या का राजा दशरथ के चार पुत्र थे, कौन पदबंध है? ये जो है संज्ञा पदबंध है, संज्ञा पदबंध है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। तैतालीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि समूह शब्द का पर्यायवाची शब्द कौन है? तो समूह शब्द का पर्यायवाची जो शब्द है संघ है। ऑप्शन ए बी सी इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन सी। समूह शब्द का जो पर्यायवाची शब्द होता है वह संघ है। संघ का अर्थ होता है समूह होता है। संघ का भी क्या होता है? झुंड होता है, समूह होता है, मतलब समूह का जो पर्यायवाची शब्द है संघ है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चौवालीस नंबर कह रहा है कि रक्षक शब्द का विलोम क्या है? रक्षक का मतलब होता है रक्षा करने वाला, और भक्षक मतलब क्या चाहिए उसका उल्टा होता है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक ना। रक्षक का मतलब होता है रक्षा करने वाला, भक्षक मतलब मारने वाला होता है। तो रक्षक का जो विलोम शब्द है वो भक्षक होता है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, याचना करने वाले के लिए एक शब्द क्या है? तो याचना करने वाला के एक शब्द को बोलते हैं याचक। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। कुत्ते की मौत मरना मुहावरे का क्या अर्थ है? कुत्ते की मौत मरना मतलब बुरी तरह मरना। कुत्ते की मौत मरना मतलब होता है बुरी तरह मरना। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस कर रहा है, दीना दीन कौन समास है? तो दीना दीन अव्ययीभाव समास है, लेकिन यही रहता है रात रात दिन, तो ये हो जाता है आपका द्वंद्व समास हो जाता है, ठीक ना, जिसका दोनों प्रधान पद हो जाता है। बट यहाँ पर दीना दिन दोनों एक ही शब्द है, दीना दिन रातों रात, ये सब अव्ययीभाव समास का उदाहरण है। कहीं पर दीना दिन आ जाएगा, दिनों दिन, रातों रात, तो ये सब कौन समास का उदाहरण है? अव्ययीभाव समास का। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अड़तालीस नंबर, ट का उच्चारण स्थान क्या है? ट का उच्चारण स्थान क्या है, बोलने का स्थान क्या है? तो मूर्धा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा।
उनचास नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि पंचम शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? पंचम शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो पम प्लस चम, ये आपका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में शुद्ध शब्द कौन है? तो निम्नलिखित में शुद्ध शब्द है महत्वाकांक्षा। क्वेश्चन नंबर पचास का रहा है, क्वेश्चन नंबर पचास को ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर पचास को आप ध्यान से देखिए, कह रहा है कि निम्न में शुद्ध शब्द कौन है? तो निम्न में शुद्ध शब्द महत्वाकांक्षा होगा, option D equal to correct answer होगा, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। इक्यावन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, उस घर के कोने में बैठा हुआ आदमी जासूस है, किस पदबंध का उदाहरण है? तो यह जो है विशेषण पदबंध का उदाहरण है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बावन कह रहा है, जो लड़के अच्छे होते हैं वे परिश्रमी होते हैं, किस वाक्य का उदाहरण है? तो यह मिश्र वाक्य का उदाहरण है। क्यों? क्योंकि इसमें एक से अधिक अंक आया है, मतलब अक्षर आया, मतलब एक से अधिक वाक्य आया है, इसलिए यह मिश्र वाक्य होगा। मिश्र वाक्य एक और पहचान विधि है कि बीच में इसका कॉमा का साइन लग कर आएगा। जो यहाँ पर कॉमा का साइन नजर आ रहा है, ये वाला छोटका यहाँ पर जो नजर आ रहा है ये वाला कॉमा का साइन लग कर आएगा। मिश्र वाक्य का पहचान क्या है कि यहाँ पर कॉमा लगा रहेगा, ठीक ना। तो जो लड़के अच्छे होते हैं और परिश्रमी होते हैं, किस वाक्य का उदाहरण है? तो मिश्र वाक्य का। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, इस बात को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तिरपन कह रहा है, क्वेश्चन नंबर तिरपन को हम ध्यान से देखेंगे। क्वेश्चन तिरपन कह रहा है कि आंखें चार होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो आंखें चार होना मुहावरे का अर्थ होता है आमने सामने होना। Option B equal, option B इसका सही आंसर होगा, इस बात को याद रखिएगा। चौवन कर रहा है, समान उत्तर देने, समान उदर से, उदर मतलब पेट होता है, उदर मतलब क्या होता है? पेट। समान मतलब एक ही, एक ही पेट से जन्म देने वाले के लिए एक शब्द क्या है? तो सहोदर, ठीक ना। सहोदर मतलब सगा होता है, सगा मतलब अपना। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। एक ही उदर से जन्म देने वाले क्या कहलाता है? सहोदर कहलाता है, ठीक ना, मतलब सगा मतलब अपना। पचपन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि वीर शब्द का विलोम क्या होता है? वीर शब्द का विलोम क्या होता है? कायर। वीर का उल्टा क्या होता है? कायर। वीर का अर्थ होता है किसी से न डरने वाला, लेकिन कायर का अर्थ होता है बुजदिल, डरने वाला। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर हम छप्पन क्यों चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर छप्पन को हम ध्यान से देखेंगे। क्वेश्चन नंबर छप्पन कह रहा है कि घर वाले के रहते एक अच्छे साड़ी नसीब नहीं हुई, ऐसा किसने कहा था? तो ऐसे मगमा कहा था, ठीक ना। घर वाले के रहते एक अच्छी साड़ी नसीब नहीं हुई नहीं हुई, ऐसा किसने कहा था? तो मगमा बोली थी कि घर जब जब मेरे घर वाले जीवित थे तब तक, तब तो हमको एक भी साड़ी अच्छा नहीं मिला नसीब में, लेकिन मैं दही बेचकर अब हम अपना सबक पूरा कर रहे हैं। कौन बोला? मंगमा बोली। इस बात को याद रखिएगा। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर संतावन नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम। घर पर दो लड़कियां और साल भर के लड़के को कौन लेकर अकेली थी? घर पर दो लड़कियां और साल भर के लड़के को लेकर कौन अकेली है? तो लक्ष्मी। इनके लक्ष्मी के गांव में बाढ़ आ, आ गया था, ठीक ना, दलई बांध के नीचे बांध बाढ़ आ गया था। तो यह दो लड़कियां और साल भर के लड़कियों को लेकर वह अकेली घर में बैठी थी। इस बात को याद रखिएगा, लक्ष्मी। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अंठावन कह रहा है, माँ को कितनी पुत्रियां थी? माँ को कितनी पुत्रियां थी? यह बात जो हो रही है मगमा सॉरी मंगू में हो रही है, ठीक ना। तो माँ को कितनी पुत्रियां थी? तो माँ की दो पुत्रियां थी, ठीक ना। एक मंगू थी जो जन्म से पागल थी, एक और मंगू से उसकी बड़ी बहन कमू थी जिसका शादी हो चुका है और उसका बाल पुत्र भी हो चुका है। इस बात को याद रखिएगा। माँ को कितनी पुत्री थी? दो। एक का नाम मंगू था, एक का नाम कमू था। पुत्री के बारे में कह रहा है, ठीक ना। और सं, कितने संतानें थी? तो तीन होगा, कहे कि दो बेटियां थी और एक बेटा भी था, लड़का भी था। लेकिन फिलहाल यह क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि माँ के कितनी पुत्रियां थी, कितनी लड़की थी? तो दो। उनसठ नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर उनसठ को हम ध्यान से देखेंगे। यह बात अच्छी नहीं लगती कि माँ महीने भर इधर उधर लुढ़कती रहे, यह किसने कहा था? यह बात अच्छी नहीं लगती है कि माँ जो है महीने भर इधर उधर लुढ़कती रहे, यह किसने कहा था? इसका करेक्ट आंसर होगा कैलाश। कैलाश ने कहा अपना दोनों भाइयों से कि माँ कब तक इधर उधर लटक लुढ़कती रहेगी, कभी एक महीना वो घर में, एक महीना इस घर में, कैसे कब तक रह, रहेगी। माँ माँ को हम लोग पचास पचास रुपया दे देते हैं और ये पचास रुपया माँ के लिए बहुत काफ़ी होगी और चाहे तो हम लोग पिला ही देंगे। ऐसा कौन कहा था? तो कैलाश ने कहा था। इस बात को याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर साठ हमसे कह रहा है कि भर आई आँख भर आई आंखें पोंछकर किसने आकाश की ओर देखा? तो सीता ने। जब नारायण बोला कि पचास रुपये पचास रुपये देने के लिए, तो माँ के आंख में आंसू आ गए, मतलब सीता के आंख में आंसू आ गई। इस बात को याद रखिएगा। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। सीता जो थे वो कैलाश के काची थे, कैलाश का मम्मी थे, नारायण के भी मम्मी थे। इस बात को याद रखिएगा। भर आई आंखें पोंछकर किसने आकाश की ओर देखा? तो सीता ने अपनी आंखें पोंछकर और आकाश की ओर देखा। क्वेश्चन नंबर इकसठ कह रहा है कि आ ई दीर्घ मतलब अम्पैया दीर्घ ई और दीर्घ क्या है? तो यह दीर्घ स्वर है। कौन सा स्वर है? दीर्घ स्वर, क्योंकि यहाँ पर सब दीर्घ का प्रयोग हुआ है। यहाँ पर जो आप देख रहे हैं यहाँ पर सब दीर्घ शब्द का प्रयोग हुआ है। अम्पैया, दीर्घई और दीर्घ मतलब दीर्घ स्वर का प्रयोग हुआ है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बासठ देखते हैं। फ का उच्चारण स्थान क्या है? फ जब बोलिएगा तो उसमें ओठ का संपर्क होता है। आप फ को बोल को देखिए, फ का जो उच्चारण स्थान होगा होठ, मतलब ओष्ठ इसको बोलते हैं ओष्ठ। लेकिन आप जब फ बोलिएगा तो दोनों ओठ जो होगा आपका संपर्क में आएगा। इस बात को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तिरसठ कह रहा है कि स्वार्थ का संधि विच्छेद क्या होता है? तो स्वार्थ का जो संधि विच्छेद होगा सु प्लस अर्थ। स्वार्थ का संधि विच्छेद क्या होगा? सु प्लस अर्थ। जिस प्रकार स्वागत का जो स्वागत का जो संधि विच्छेद होता है सु जोड़ आगत, ठीक उसी प्रकार स्वार्थ का स्वार्थ का जो संधि विच्छेद होता है सु प्लस अर्थ। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन ए। इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौंसठ देख रहे हैं, निम्न में शुद्ध शब्द कौन है? तो निम्न में शुद्ध सम, निम्न में जो शुद्ध शब्द है वह स्वयंवर है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। सिपाही विद्रोह शब्द कौन संज्ञा है? तो समूहवाचक है, क्योंकि क्योंकि जब भी सिपाही विद्रोह करेंगे तो झुंड में करेंगे, इसलिए यह जो है समूहवाचक संज्ञा है। इस बात को याद रखिएगा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगर सिपाही यहाँ पर नहीं होता, सिर्फ विद्रोह पूछता, सिर्फ आपसे पूछता कि विद्रोह शब्द कौन सा है, तो भाववाचक होता है। बट यहाँ पर सिपाही विद्रोह बोला, इसलिए समूहवाचक हुआ। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। इसमें पिंजरा शब्द क्या है? तो पिंजरा देशज शब्द है, देशज। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा, इस बात को याद रखिएगा।
तनय, तनय का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तनय का जो स्त्रीलिंग रूप, रूप होगा वो तन्या होगा, तन्या। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अकाल शब्द कौन लिंग है? अकाल जो है पुल्लिंग, पुल्लिंग है। अकाल क्या कौन शब्द है? अकाल पुल्लिंग है। क्वेश्चन उनहत्तर देख रहे हैं, के लिए किस कारक का विभक्ति है? तो संप्रदान के लिए, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी। हमने पढ़ा है कर्ता ने करण से सब, कर्ता ने करण को कर्म, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, संप्रदान के लिए मतलब के लिए जो है वो किस कारक का विभक्ति है? तो सी, संप्रदान के लिए। उम्मीद होगा ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। इसी तरह से आप वीडियो पाना चाहते हैं तो इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि आने वाला वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। Thank you watching for my video. जय हिंद दोस्तों।